नमस्कार दोस्तों मैं रिना आपके अपने चैनल रिना किचेन रस्मियन डॉक्स वें सागत करती हूं तो कार्टिक मा हैं सबसे पवित्र महीना अगर हम 12 महीनों में से मानते हैं तो कार्टिक का महीना पहला ऐसा शुब दिन है जो की पूरे महीने भर इसमें काफे महतों रख तो एक नगर में बहुत ही धन्वान सावकार रहता था उसके घर में धन की कमी नहीं थी परन्तु वह बहुत दुखी था क्योंकि उसके कोई पुत्र नहीं था वह इसी चिंता में दिन रात दुखी रहता था पुत्र की कामना के लिए वह प्रतेक सोंबार शुजी के व्रत और पूजन किया करता था तदा सायकार मंदिर जाकर शिव जी के सामने दीपक जराय करता था उसके इस भक्ती भाव को देखका एक समय माता पार्वती ने शिव जी से कहा कि हे नात यह सावकार आपका अनन्य भक्त है सदेव आपका व्रत और पूजन बड़ी शद्दा से करत आपको इसकी मनोकामना पूर्ण करनी चाहिए शिव जी ने कहा कि हे पार्वती यह संसार कर्म चेत्र है जैसे किसान खेत में जैसे बीज बोता है वैसे ही फसल कारता है इसी तरह से मनुश्य संसार में जैसा कर्म करते हैं वैसा ही फल भोगते हैं माता पार्वती ने अतियंत आग्रे से कहा कि हे प्रभू यह आपका अनन्य भक्त है और अगर इसको किसी प्रकार का दुख है तो उसे आपका वश्य दूर करना चाहिए आप तो सदे अपने भक्तों पर दयालू होते हैं और उनके दुखों को दूर करते हैं यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो मनुश्य आपका पूजान वरत क्यों करेंगे तो माता पार्वती का ऐसा अगरे देखकर शिव जी कहने रगे कि हे पार्वती इसके कोई पुत्र नहीं है इसके इसी चिंता में याती दुखी रहता है अब इसके भाग्य में पुत्र नहोने पर मैं इसको पुत्र की प्राप्ती तो दे सकता हूँ परन्तु वैं भी 12 वर्षक जिवित रहेगा इसके पश्चाद वह मृत्ति को प्राप्त हो जाएगा इससे अधिक में इसके लिए कुछ भी नहीं कर सकता हूँ माता पारवती और भगवान शिव का यह वारता लब सावकार सुन रहा था तो इससे सावकार को नय तो प्रैसंता हुई और नहीं दुख हुआ वह पूरु की समय शिवजी का वरत तो पूजन करने लगा अब कुछ समय के बाद में सावकार की स्त्री गर्व अती हुई घर में बहुत धूम धाम से खुशिया मनाए गई लेकिन सावकार के मन में तो था कि वो तो केवल 12 वर्ष तक जिंदा रहेगा उसके बाद में उसकी कोई भी आयू नहीं थी तो अब जब बालक 11 वर्ष का हो गया तो बालक की माता ने पिता से उसके विवा करने के बात कही अब सावकार बोला कि अभी तो इसको पड़ाई लिखाई के लिए काशी भेजो फिर उसके बाद में इनका विवा करेंगे कराते विए अब राष्टे में एक शहर पड़ा और उस शहर के राज़े के कन्या का मिवा won यह परण्टो जो राजकुमार विवा करने के लिए आया था वो तो खुदि कारना था अब राजकुमार को देख राजकुमारी और उसके माता-पिता भी महां में किसी भी प्रकार के अर्चन पेदा ना कर दे इस वज़े से उन्होंने उस सुन्दर मन भावन लड़के को देखा तो उनके मन में विचार आया कि क्यों ना इस लड़के को वरके रूप में ढून लिया जाए तो ऐसे मन में विचार करके राजकुमार के पिता ने उस लड़के और उसके मामा से बात कर लिए अब दौनों राजी हो गए दूले का बेश बना को उनको कपड़े पहना के घोड़ी पर बिठा दिया अब कन्या के द्वार पे पहुँचे तो सभी कारे उनकी प्रसंता से पून हो ग पा होगी अब सेट का पुति जिस समय जाने लगा तो उसके राजकुमार की चुन्री के परले पर लिख दिया कि तेरा विवा मेरे साथ हुआ है परंतों जिस राजकुमार के साथ तुझे भेजेंगे वो तो खुदी का ना है अब मैं काशी जी पढ़ने जा रहा हूं अब अपनी चुन्री पर ऐसा लिखा हुआ पाया तो अंदे राजकुमार के साथ जाने से मना कर दिया अब उसने अपने माता पिता को सारी बात बता दी और कहा कि यह मेरा पती नहीं है मेरा विवा इसके साथ नहीं हुआ मेरा विवा तो जिसके साथ हुआ है जो काशी जी पढ अब जैसे ही उसकी उमर 12 वर्च थी तो लड़की की अचानक तव्यत खराब हो गए अब उसने अपनी मामा को बोला कि मेरी तव्यत बिल्कुल भी ठीक नहीं है तो मामा ने कहा कि अंदर जाकर सो जा थोड़ी देर में उनके प्राण निकल गए जब उसके मामा ने कहा कि उसक जा रहे थे जब उन्होंने जोर जोर से रोने की आवाज सुनी तो पार्वती जी कहने लगे कि हेना कोई दुख्या रो रहा है इसके कश्ट को दूर कीजिए जब शिव पार्वती वहां पहुचे तो उन्होंने पाया कि वहाँ एक लड़का था उसको आपने वर्दान से उत्पन हुआ है तो शिव जी ने कहा कि हे पार्वती इसके आयू इतनी ही थी वह भोग चुका है तो पार्वती जी ने कहा कि हे ना इस बालक को और आयू दे दो नहीं तो इसका माता पिता तडब तडब करी मर जाएंगे माता पार्वती के बार बार आग्या करने पर शिव उसको जीवन का वर्दान दिया शिवजी की क्रिपास उसका लड़का जीवित हो गया अब इसके बाद में माता पार्वती के लाश परवत चले गए शिक्षापूर्ण होने पर जब लड़का और उसके मामा यग्य करते हो ब्रामनों को भोजन कराते हो दक्षना देते हो घर क चले तो रासे में उसी शहर में आये और जहां उस लड़के का वहां की राजकमारी से विवा हो रहा था वहां जाकर उन्होंने एग्य क्रारम किया लड़के के ससूर्जी आए राजग ने उनको पहचान लिया महल में ले जाका उनके आवगत की जैसे दास दासियां सहीत आदर पूर्वक अपनी राजकमारी और जमाई को विदा दिया भाह से बिदा होका सेट का लड़का अपने मामा उपतनी सहीत उसी तरह ये कराते वे ब्रावनो को भोज गरा देते वे अपने घर के लिए चले गए घर जाकर लड़की ने अपने माता पिता को सारी बात बताई इससे बहाती प्रसन हुए शिव पार्वती जैसे आपने सेथ और उसके परिवार को दिया प्रेसे सभी को देना सुमाय व्रत कता कहने सुनने हुकारा देने वालों को सब को देना ये थी आज की सुमाय की व्रत कता